हेलो फ्रेंड्स तो आज हम StickDrawing सीखेंगे। StickDrawing क्या होती है सबसे पहले? तो StickDrawing किसी भी पोर्ट्रेट को बिल्कुल सिंपल फॉर्म में, लाइंस के फॉर्म में डिपिक्ट कराना। जैसे कि हम बचपन में करते थे कि हेड्स के लिए, हेड के लिए एक राउंड बना दिया, हैंड के लिए दो लाइन खींच दी, लेग्स के लिए भी दो सेम दो लाइन खींच दी, तो हम एक फिगर बना लेते थे। वैसे ही हमें यहाँ पर StickDrawing करनी है। अब आप पूछेंगे कि हम ये बनाते किस लिए हैं, तो ये हम इसीलिए बनाते हैं कि जैसे हैंड्स या लेग्स का रेशियो पता चल जाए कि जैसे एक हैंड ऊपर जा रहा है, एक लेग लेफ्ट में जा रहा है। ऐसा ना हो कि हम पूरा कंप्लीट ड्रॉ कर लें फिर पता चला कि एक हैंड छोटा रह गया या एक लेग राइट साइड जाना था तो वो थोड़ा सा टिल्ट हो गया। तो इसीलिए एंगल्स का पता लग जाए और हमें पोस्चर का पता लग जाए कि किस साइड जा रहा है, कैसे पोस्चर में है और कितना रेशो है, तो इसीलिए हम इसे बनाते हैं। तो फिर मैं आपको एक बार एक बना के दिखाती हूँ। तो इसके लिए आपको एग्जिस्टिंग कोई भी फिगर ले लें, जैसे कि न्यूज़पेपर में हो या फिर मैगजीन्स में मिल जाएगा आपको। अगर पॉसिबल हो तो कोई डांस का फॉर्म या योगा या स्पोर्ट्स करते हुए उसका पोज ले लें, जिससे कि आप अच्छे से सीख पाएँ, जिसमें हैंड्स लेग्स पोस्चर दिखाया गया हो कि एक हैंड राइट में जा रहा है, एक लेग राइट में जा रहा है, ये सब। तो अब आपको सिंपली क्या करना है कि सबसे पहले हेड बना लेते हैं। हेड को हम ना ओवल शेप से डिपिक्ट कराएंगे। बस ये देख लेना है कि ये किस साइड में थोड़ा सा पॉइंटेड है, मतलब कि चिन जो है वो किस साइड में दिख रही है। यहाँ पर ये राइट साइड में दिख रही है, स्क्रीन के राइट में, तो हम थोड़ा सा जो कर्व शेप रहेगा उसको राइट साइड में दिखाएंगे। फिर उसके बाद नेक के लिए एक छोटी सी लाइन बना लेना है और उसके बाद बैकबोन के लिए एक लाइन बनाना है। तो बैकबोन के लिए ऐसे ज़रूरी नहीं है कि आप एक स्ट्रेट लाइन ही बनाएं, उसको आप कर्व्स कर्व्स भी दे सकते हैं। जैसे कि कोई थोड़ा बैंड होकर कोई चीज़ उठा रहा है ज़मीन से, तो आप उसे वैसा कर्व दे सकते हैं, या फिर कोई योगा करने के लिए नीचे झुका हुआ है या राइट साइड झुका हुआ है या लेफ्ट साइड, तो आप वैसा करवाएगा। फिर शोल्डर के लिए भी, शोल्डर के लिए भी हम लाइन बना लेते हैं, लाइन से लाइन से लाइन से दिखाते हैं। फिर जॉइंट्स के लिए हम यहाँ राउंड शेप यूज़ करेंगे, स्मॉल सर्कल्स का यूज़ करेंगे। फिर हैंड्स को दो पार्ट में ड्रॉ करेंगे, एक तो एल्बो के ऊपर का पोर्शन आ जाता है, एक एल्बो के नीचे का पोर्शन आ जाता है, जिसे आप रिस्ट बोलते हैं। फिर रिस्ट के बाद जो फिंगर है और थंब वाला पोर्शन है वो हम एक फिंगर फिंगर नहीं बनानी है कि एक फिंगर बना, चार फिंगर बना लिया, एक थंब बना लिया, ये सब नहीं करना है। हमें बिल्कुल रफ रफली ड्रॉ करना है। रफ बिल्कुल एक ओवल शेप बना लिया, जैसे कि हैंड दिख रहा है हमें।
उसके बाद बॉटम पोर्शन के लिए हम क्या करेंगे कि बॉटम पोर्शन को सिर्फ एक राउंड फॉर्म में रफली ड्रॉ कर लेंगे। फिर उसके बाद लेग्स पर आएंगे, तो लेग्स के लिए पहले थाइस के लिए हमें लाइन बनानी है। जिस डायरेक्शन में हमें थाइस दिख रहे हैं कि राइट साइड में जा रहा है या फिर लेफ्ट में जा रहा है या फिर थोड़ा सा टिल्ट है या 45 डिग्री है, 60 डिग्री है, तो उस फॉर्म में उसे लाइन बना लेंगे। उसके बाद नीज के नीज बनाएंगे, तो नीज के लिए नीज के लिए राउंड फिर बना लेंगे क्योंकि जॉइंट है वहाँ पर। फिर उसके बाद उसके नीचे का लेग, जॉइंट के नीचे का, तो वो भी लाइन के फॉर्म में डिपिक्ट करेंगे कि जैसे राइट हैंड राइट साइड में लेग जा रहा है तो राइट साइड में थोड़ा टिल्ट बना लेंगे, या लेफ्ट साइड में, या जितने एंगल पर हमें पिक्चर में दिख रहा है तो उतने एंगल पर लाइन बना लेंगे। फिर सेम दूसरा लेग बना लेंगे। और फिर उसके बाद फुट बनाने के लिए तो जैसा ही हमने हैंड्स बनाए थे कि ना हमें पॉइंटेड फिंगर्स दिखानी है ना थंब दिखाना है, रफ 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 ड्रॉ करना है कि किस शेप में किस साइड में फुट दिख रहा है, तो वैसे ही हम उसे रफली ड्रॉ कर लेंगे। तो एक बार अब आप ये मैगजीन से सीख जाएंगे तो फिर आप उसे न्यूज़पेपर से भी जैसे आप ट्राई कर सकते हैं, अलग अलग फिगर्स दिख रहे हैं आपको तो बहुत सारे ट्राई कीजिए, जितने भी आपको फिगर्स दिख रहे हैं जहाँ पर भी आपको मिल जाए वहाँ पर आप ट्राई कीजिए पेंसिल से ड्रॉ करना। और एक बार अब अगर आप सीख गए तो उसको फिर आप ब्लैंक पेपर में यूज़ कर ब्लैंक पेपर में ड्रॉ कर सकते हैं देख कर कि अच्छा ये मैंने इस साइड इस एंगल का यहाँ पर बनाया था और उसको फिर मैं ऐसे बना रहा हूँ रफ कॉपी में। फिर रफ कॉपी में अगर देख देख के सीख गए तो फिर बिना देखे भी आप इमेजिन कर सकते हैं कि कोई इंसान जैसे बैठा हुआ है तो वो कैसे बैठा हुआ है, अगर वो हाथ ऊपर करके बैठा हुआ है तो वो एक एक हाथ उसका कहाँ पर है, एक हाथ कहाँ पर है, लेग कैसे जाएगा, तो वैसा आप ट्राई कर सकते हैं। Happy sketching. Thanks.